Jeevan Jallosh में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको काठमांडू और नेपाल के प्रमुख दर्शनीय स्थलों के बारे में बताने वाला हूं। इस video से पहले मैंने भारत से नेपाल कैसे जाएं और पशुपतिनाथ काठमांडू के वीडियो बनाए थे। अगर आपने अभी तक देखे नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों video की Link दे रखी है। इस video को देखने के बाद आप तय कर पाएंगे कौन से स्थान को भेंट देना चाहिए और कौन से नहीं। video अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करें। पहले काठमांडू घाटी के दर्शनीय स्थलों के बारे में बताता हूँ। पशुपतिनाथ मंदिर काठमांडू में सबसे महत्वपूर्ण स्थान पशुपतिनाथ जी का मंदिर है। पशुपतिनाथ का डिटेल्स में video पहले ही बना चुका हूँ, इसलिए यहाँ फिर से नहीं बताऊंगा। गुहेश्वरी मंदिर। गुहेश्वरी मंदिर पशुपतिनाथ मंदिर से एक किलोमीटर के दूरी पर बागमती नदी के तट पर स्थित है। गुहेश्वरी मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। राजा माला ने सत्रहवीं शताब्दी में इस मंदिर का निर्माण कराया था। केवल हिंदुओं को इस मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति है। इस मंदिर का निर्माण भूटानी पैगोडा शैली में कराया गया है। दीवारों और स्तंभों पर बेहतरीन नक्काशी तराशी गई है। बौद्धनाथ स्तूप। बौद्धनाथ स्तूप पशुपतिनाथ मंदिर से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भारतीय नागरिकों के लिए एंट्री टिकट साठ भारतीय रुपए है। ऐसा माना जाता है कि बौद्धनाथ स्तूप विश्व के सबसे बड़े स्तूपों में से एक है। यह विश्व धरोहर में शामिल है। बौद्धनाथ स्तूप का निर्माण बुद्ध की मृत्यु के बाद किया गया था। बौद्धनाथ की वास्तुकला अद्वितीय है। स्तूप के निर्माण में भारी मात्रा में सोने का उपयोग कराया गया है। स्वयंभूनाथ मंदिर। थमेल से स्वयंभूनाथ मंदिर चार किलोमीटर की दूरी पर एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। एंट्री टिकट भारतीय नागरिकों के लिए तीस भारतीय रुपए है। कुल तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाना पड़ता है। काठमांडू में स्वयंभू मंदिर को मंकी टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि मंदिर के आसपास कई बंदर हैं। स्वयंभूनाथ मंदिर को नेपाल के सबसे पवित्र बौद्ध स्तूपों में से एक माना जाता है। इसके चारों ओर बनी आंखों के बारे में माना जाता है कि ये गौतम बुद्ध की है, जो चारों दिशाओं में देख रही है। यह स्तूप नेपाल के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है और इसके अंदर कई मंदिर और मठ मौजूद हैं। यहाँ से पूरे काठमांडू शहर का एक सुंदर मनोरम दृश्य दिखता है। काठमांडू दरबार स्क्वायर। थमेल से काठमांडू दरबार स्क्वायर दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। काठमांडू दरबार स्क्वायर का एंट्री टिकट नब्बे भारतीय रुपए है। काठमांडू दरबार स्क्वायर हनुमान ठोका के नाम से भी जाना जाता है। यह देशी विदेशी सैलानियों के लिए मुख्य आकर्षण का केंद्र है। दरबार स्क्वायर कभी राजा की ताजपोशी करने वाला स्थान था। मल्ला राजाओं का निवास स्थान रहा यह दरबार अपने काष्ठ मंडपों के लिए मशहूर है। यहाँ पर बहुत सारे काष्ठ मंडप और लकड़ी के मंदिर और महल बनाए गए हैं। उनके नाम पर ही इस जगह का नाम काठमांडू पड़ गया। यहाँ पर शिव पार्वती मंदिर, कुमारी महल भी है।
जहां पर जीवित कुमारी देवी रहती है। श्वेत भैरव मंदिर, काल भैरव मंदिर, महेंद्रेश्वर मंदिर, महाविष्णु मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, कोटिलिंगेश्वर महादेव मंदिर, म्यूजियम भी है। पाटन दरबार स्क्वायर। पाटन दरबार स्क्वायर काठमांडू दरबार स्क्वायर से पाँच किलोमीटर दूर स्थित है। पाटन दरबार स्क्वायर एंट्री टिकट डेढ़ सौ भारतीय रुपए है। पाटन काठमांडू घाटी का सबसे पुराना शहर है, जिसमें मंदिरों, महलों और स्मारकों का बेहतरीन संग्रह है। पाटन चार स्तूपों से घिरा हुआ है, जो सम्राट अशोक द्वारा बनाए गए थे। पाटन में कृष्ण मंदिर, भवानी मंदिर, पाटन के सबसे दिलचस्प आकर्षणों में स्वर्ण मंदिर, पांच मंजिला कुंभेश्वर मंदिर और लाल मच्छेंद्रनाथ मंदिर और यहाँ एक म्यूजियम शामिल है। भक्तपुर दरबार स्क्वायर। भक्तपुर दरबार स्क्वायर पाटन दरबार स्क्वायर से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भक्तपुर दरबार स्क्वायर एंट्री टिकट 300 भारतीय रुपए है। यह स्थान भी विश्व धरोहर में शामिल है। पचपन खिड़कियों वाला महल सबसे प्रमुख इमारत है। भक्तपुर दरबार स्क्वायर में और भी ढेर सारी इमारतें हैं, जिनमें सिद्धि लक्ष्मी मंदिर, पशुपतिनाथ मंदिर, वत्सला देवी मंदिर, केदारनाथ मंदिर, गोपीनाथ मंदिर, नयातापोला मंदिर शामिल है। दी गार्डन ऑफ ड्रीम, सपनों का बगीचा। सपनों का बगीचा काठमांडू शहर नेपाल के मध्य में थमेल से 350 मीटर की दूरी पर स्थित है। गार्डन ऑफ ड्रीम का एंट्री टिकट 125 भारतीय रुपए है। यह garden field marshal Kesar Shamsher Rana द्वारा बनाया गया था। बगीचा बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन बगीचे में अनेक प्रकार के सुंदर सुंदर फूल, पेड़ पौधे देखने लायक है। बुधा नीलकंठ मंदिर। थमेल से बुधा नीलकंठ मंदिर 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आराम की स्थिति में भगवान विष्णु की नक्काशीदार मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है। खुली हवा में स्थित बुधा नीलकंठ मंदिर नेपाल का एक वास्तुशिल्प चमत्कार है। प्रतिमा एक हजार वर्ष से अधिक पुरानी है। प्रतिमा को काले पत्थर के एक खंड में उकेरा गया है और पानी के एक कुंड में स्थित है। दक्षिण काली मंदिर। थमेल से दक्षिण काली मंदिर तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दक्षिण काली मंदिर देवी काली को समर्पित है। दक्षिण काली मंदिर हिंदुओं के लिए एक पवित्र स्थान है। यहाँ पशुओं की बलि दी जाती है। ये अनुष्ठान आमतौर पर मंगलवार और शनिवार को किए जाते हैं। हालांकि इन अनुष्ठानों का पालन करने का सबसे अच्छा समय दशा महोत्सव है, जो आमतौर पर अक्टूबर में पड़ता है। उत्सव के दौरान दक्षिण काली मंदिर को खूबसूरती से सजाया जाता है। हजारों श्रद्धालु उत्सव में शामिल होते हैं। चांगू नारायण मंदिर। चांगू नारायण मंदिर भक्तपुर दरबार स्क्वायर से सात किलोमीटर की दूरी पर शिवपुरी पहाड़ी पर स्थित है।
चांगू नारायण मंदिर को नेपाल का सबसे प्राचीन मंदिर कहा जाता है। इस मंदिर का निर्माण चौथी शताब्दी में किया गया था। कुछ कारणों से इसे दोबारा 1702 में भी बनवाया गया। इस मंदिर में शेषनाग के साथ भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित है। पत्थर से बनी यह मूर्ति शिल्पकला का अद्भुत नमूना है। चंद्रगिरी हिल। चंद्रगिरी हिल काठमांडू से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। चंद्रगिरी हिल टॉप एक प्राकृतिक पर्यटन स्थल है। चंद्रगिरी हिल्स की ऊंचाई 2500 मीटर है। आप पैदल भी ऊपर जा सकते हैं या केबल कार से भी जा सकते हैं। चंद्रगिरी केबल कार का टिकट वन साइड 415 भारतीय रुपए है। नेपाल में शनिवार छुट्टी का दिन होता है। शनिवार के दिन यहाँ काफी भीड़ होती है। यहाँ पर भालेश्वर महादेव मंदिर भी है। यहाँ रात रुकने के लिए होटल भी है। चंद्रगिरी हिल से हिमालयी पर्वतीय क्षेत्रों के पूरे खंड को देखा जा सकता है। बहुत ही खूबसूरत जगह है। पूरी काठमांडू घाटी का दृश्य यहाँ से देखा जा सकता है। नगरकोट। नगरकोट नेपाल का एक हिल स्टेशन है जो कि 2100 मीटर की ऊंचाई पर है। यह काठमांडू से 32 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस स्थान का खास महत्व इसलिए है, यहाँ से प्रातःकाल सूरज निकलने का मनोरम दृश्य देखा जाता है। इसके लिए पर्यटक रात में ही नगरकोट पहुंच जाते हैं। ठहरने के लिए कई होटल आदि है। यहाँ से हिमालय के अनेक चोटियों के साथ ही माउंट एवरेस्ट का बढ़िया नजारा दिखता है। काठमांडू घाटी के बाहर के दर्शनीय स्थल पोखरा। यह नेपाल का दूसरा बड़ा पर्यटक स्थल है जो काठमांडू से 200 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। काठमांडू से पोखरा माइक्रो बस, मिनी बस या टूरिस्ट बस से जा सकते हैं। पोखरा पहुंचने में सात घंटे का समय लगता है। पोखरा को झीलों का शहर कहते हैं। यह नेपाल के मध्य भाग में स्थित है। यहाँ से हिमालय पर्वत श्रेणियों को नजदीक से देखा जा सकता है। अन्नपूर्णा, धौलागिरी और मानसलू चोटियां पोखरा से सिर्फ 25 से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। पहाड़ों के अलावा झीलें, नदियां, झरनों के साथ मंदिर, स्तूप और म्यूजियम भी पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। यहाँ भी हवाई अड्डा है, सड़कें अच्छी है, बाजार भी सजे धजे रहते हैं। शॉपिंग का भरपूर मजा लिया जा सकता है। पोखरा और पोखरा के नजदीक के दर्शनीय स्थल फेवा झील। पोखरा का प्रमुख आकर्षण फेवा झील है। बहुत ही खूबसूरत जगह है। झील का पानी एकदम साफ है। अन्नपूर्णा हिमालय की चोटियों का प्रतिबिंब दिखलाई पड़ता है। फेवा झील के चारों तरफ बिखरी पहाड़ियों में छोटे छोटे झरने बहते रहते हैं। इन झरनों का पानी काफी ठंडा होता है। गर्मियों में ही इसमें नहाया जा सकता है। पर्यटक यहाँ नौका विहार का खूब आनंद उठाते हैं। बाराही देवी मंदिर। बाराही देवी मंदिर फेवा झील के बीचों बीच एक छोटे से टापू पर बना हुआ है।
यहाँ पर बोट से पहुँचना पड़ता है। बाराही देवी मंदिर पोखरा का सर्वाधिक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। यह मंदिर पैगोडा शैली में बना है। बाराही देवी मंदिर काफी रमणीक है। यहाँ से चारों ओर झील और हिमालय काफी खूबसूरत दिखलाई पड़ते हैं। डेविस फॉल, फेवा झील के पास ही डेविस फॉल है। जुलाई अगस्त के महीनों में यहाँ पानी इतने तेज रफ्तार से गिरता है कि चारों तरफ पानी का धुंध ही दिखलाई पड़ता है। गुप्तेश्वर महादेव गुफा, डेविस फॉल के सामने ही गुप्तेश्वर महादेव की गुफा है। नीचे गुफा में जाने के लिए कुछ सीढ़ियां उतर कर जाना पड़ता है। गुफा के भीतर भी कुछ सीढ़ियां उतर कर जाना पड़ता है। गुफा लंबी, चौड़ी और गहरी है। गुफा के भीतर का अनुभव बहुत ही रोमांच से भरा होता है। इस गुफा में प्राकृतिक शिवलिंग बना है। विश्व शांति स्तूप, विश्व शांति स्तूप गुप्तेश्वर महादेव गुफा से करीब तीन किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर स्थित है। सौ से ज्यादा सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाना पड़ता है। यह स्थल बहुत शांत और रमणीक है। विंध्यवासिनी मंदिर, विंध्यवासिनी मंदिर पोखरा से बारह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। विंध्यवासिनी मंदिर कुछ ऊंचाई पर होने के कारण सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाना पड़ता है। यह मंदिर देवी दुर्गा माता को समर्पित है। यहाँ गार्डन भी बनाया गया है। यह बहुत ही खूबसूरत जगह है। सारंगकोट, सारंगकोट पोखरा से सिर्फ सात किलोमीटर की दूरी पर 5500 फीट की ऊंचाई पर स्थित यह एक बहुत ही रमणीय स्थल है। जीप या माइक्रो बस ऊपर टॉप तक नहीं जाती है, कुछ चढ़ाई कर ऊपर जाना पड़ता है। यहाँ पर सूर्योदय का दृश्य देखने लोग आते हैं। यहाँ से हिमालय के धौलागिरी और अन्नपूर्णा की श्रृंखला देखी जा सकती है। यहाँ से सूर्योदय का दृश्य काफी सुंदर दिखता है। जैसे जैसे सूर्य की किरणें फैलती है उसी के अनुसार पर्वतों का रंग बदलता रहता है। यहाँ पर पैराग्लाइडिंग भी की जाती है। मनकामना मंदिर, काठमांडू से पोखरा जाते वक्त बीच रास्ते में काठमांडू से 140 किलोमीटर की दूरी पर मनकामना मंदिर पहाड़ी पर स्थित है। मंदिर 1302 मीटर की ऊंचाई पर पहाड़ की चोटी पर स्थित है। ऊपर पहाड़ी पर आप पैदल भी चढ़ाई कर जा सकते हैं। पैदल जाने में तीन से चार घंटे का समय लगता है। केबल कार से भी जा सकते हैं। केबल कार से पहुंचने में लगभग 10 मिनट लगते हैं। केबल कार का टिकट वन साइड 300 भारतीय रुपए है। नेपाल का प्रसिद्ध मंदिर होने के कारण यहाँ हमेशा काफी भीड़ रहती है। यह माना जाता है कि देवी की मनोकामना उन लोगों की इच्छाओं को पूरा करती है जो उनकी पूजा शुद्ध मन से करते हैं। नेपाल के अन्य मुख्य दर्शनीय स्थल देवघाट धाम, पोखरा से देवघाट धाम 107 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। देवघाट धाम भी नेपाल का प्रमुख पर्यटन स्थल है।
देवघाट धाम काली गंडकी और त्रिशूली नदियों के संगम पर स्थित है। मकर संक्रांति के दौरान संगम पर डुबकी लगाने श्रद्धालु बड़ी संख्या में यहाँ आते हैं। यहाँ पर महर्षि वेदव्यास गुफा, सिद्धेश्वर महादेव मंदिर, श्री जालपा देवी मंदिर, सीता गुफा, मुकुंदेश्वर गुफा और भी घूमने लायक कई ऐतिहासिक स्थल भी है। अनेक देवी देवताओं के मंदिर और गुफा है। मुक्तिनाथ। मुक्तिनाथ मंदिर पोखरा से 180 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मुक्तिनाथ हिंदू और बौद्ध दोनों का पवित्र स्थान है, जो 3710 मीटर की ऊंचाई पर हिमालय में स्थित है। मुक्तिनाथ मंदिर दुनिया के सबसे पुराने विष्णु मंदिरों में से एक है। यहाँ भगवान विष्णु की पूजा शालिग्राम के रूप में होती है। इस मंदिर तक पहुँचने का रास्ता जोखिम भरा और खतरनाक है। मुक्तिनाथ मंदिर में 108 पवित्र तीर्थ के नल है, जहाँ पानी चौबीसों घंटे बहता है और यहाँ सभी 108 नलों में स्नान करने की परंपरा है। चितवन राष्ट्रीय उद्यान। चितवन राष्ट्रीय उद्यान रेक्सोल बॉर्डर से 130 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। चितवन पार्क विश्व धरोहर में शामिल है। भारतीयों को एंट्री टिकट 500 भारतीय रुपए पड़ता है। यहाँ जीप या हाथी पर बैठकर जंगल सफारी कर सकते हैं। आपको यहाँ कई जानवर दिखाई देंगे, जिनमें शेर, हाथी, सींग वाले गेंडे, हिरण, बंदर, जंगली सुअर, हाइना, घड़ियाल और पंछियों की 450 से अधिक प्रजातियां देखने को मिलती है। लुम्बिनी। लुम्बिनी सोनौली बॉर्डर से महज 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। गौतम बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी दुनिया भर के बौद्ध अनुयायियों का तीर्थ स्थल है। सम्राट अशोक के स्मारक स्तंभ के लिए जाने जाना वाला यह स्थल विश्व विरासत सूची में शामिल है। सम्राट अशोक ने इसे अपनी नेपाल यात्रा की स्मृति में बनवाया था। यहाँ का प्रमुख आकर्षण आठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ बाग है। इसके अलावा गौतम बुद्ध की माँ माया देवी मंदिर भी तीर्थ यात्रियों के बीच खासा लोकप्रिय है। इसमें गौतम बुद्ध की माँ माया देवी की मूर्ति है। जनकपुर। बिहार के जयनगर से जनकपुर 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। जयनगर से जनकपुर रेलवे लाइन बिछाने का काम बहुत जल्द पूरा होने वाला है। जनकपुर में स्थित जानकी मंदिर ऐतिहासिक स्थल है। यह शहर भगवान राम की ससुराल के रूप में विख्यात है। भगवान श्री राम से विवाह के पहले सीता माता ने ज्यादातर समय यही व्यतीत किया था। यह मंदिर देवी सीता को समर्पित है। यहाँ एक विवाह मंडप है, जिसमें विवाह पंचमी के दिन पूरी रीति रिवाज से राम जानकी का विवाह किया जाता है। जनकपुरी से 14 किलोमीटर उत्तर धनुषा नाम स्थान है। बताया जाता है कि रामचंद्र जी ने इसी जगह पर धनुष तोड़ा था। दोस्तों, मैंने नेपाल के प्रमुख दर्शनीय स्थलों की जानकारी आपको दी है। इस video को देखने के बाद नेपाल यात्रा की योजना बनाते वक्त आपको बहुत ही आसानी होगी। आगे और मिलेंगे नए सफर में। दोस्तों, video अच्छा लगा तो लाइक अवश्य करें, कमेंट जरूर करें। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना न भूलें।